नमस्ते, आप LUCKNOW WALE देख रहे हैं। अभी हम लोग लखनऊ विश्वविद्यालय में मौजूद है। लखनऊ विश्वविद्यालय में एक छात्रों का समूह लगभग 100 दिनों से अधिक से अपना परिश्रम कर रहा है कि छात्रसंघ बहाली हो जाए। छात्रसंघ की मांग उनका लगभग 100 दिनों से चल रहा है और अभी तक छात्रसंघ के बारे में कोई चर्चा करने को तैयार नहीं है। विश्वविद्यालय में वो अनेकों मांग, अनेकों बार अनेकों लोगों से मांग कर रहे हैं, अनेकों नेताओं से मिल रहे हैं और हस्ताक्षर अभियान भी चला रहे हैं। इस तमाम मुद्दे पर हम बात करेंगे उन छात्रों से जो निरंतर प्रयास कर रहे हैं छात्रसंघ को लेकर के। आइए बात करते हैं जी, अपने बारे में बताइए।
मेरा नाम विंध्यवासिनी शुक्ला है, मैं बीए तृतीय वर्ष का छात्र हूँ।
ये बताइए कि ये कितने दिनों से चल रहा है छात्रसंघ को लेकर के आप लोग का आंदोलन कितने दिनों से?
15 नवंबर 2022 से लगातार लखनऊ विश्वविद्यालय के मुख्य परिसर और नवीन परिसर और इससे संबद्ध महाविद्यालयों में 15 नवंबर से निरंतर छात्रसंघ बहाली को लेके अभियान चल रहा है, जिसके तहत पहले शुरुआत में छात्रों को ये बताया गया कि छात्रसंघ चुनाव होता क्या है। लोग भूल चुके थे क्योंकि 17 साल से जो चीज़ बंद पड़ी है उसको जगाने का काम हम सभी छात्र लखनऊ विश्वविद्यालय के मिलकर कर रहे हैं। ये लड़ाई 15 नवंबर से शुरू हुई है और इसके 100 दिन अभी कल पूर्ण हुए हैं, आज 101वां दिन है। हम
सबसे पहले हमारे दर्शकों को आप ये समझाइए कि ये छात्रसंघ क्यों जरूरी है।
छात्रसंघ इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आज के समय में लखनऊ विश्वविद्यालय ही क्या पूरे प्रदेश के मैं युवाओं से मांग करना चाहता हूँ आपके मंच के माध्यम से कि सभी हर एक विश्वविद्यालय में ये मांग उठे छात्रसंघ की, क्योंकि छात्रसंघ राजनीति की नर्सरी कही जाती है, जिसे समाप्त करने का काम विश्वविद्यालय प्रशासन लगातार कर रहा है। छात्रों के अधिकारों का दमन हो रहा है, छात्र इधर उधर दौड़ाया जाता है, उसकी कोई अहमियत आज के समय में प्रशासन की नज़रों में नहीं है, इसलिए छात्रसंघ आवश्यक है।
ये बताइए, छात्रसंघ राजनीति का नर्सरी है और इसी विश्वविद्यालय से अनेकों ऐसे छात्र, पूर्व छात्र जो, जो निकले हैं और आज देश और प्रदेश की राजनीति में बहुत अच्छे पद पर है, तो उनसे क्या आपने मिलने का या बात करने का कोशिश किया और उनसे क्या आपको उम्मीद मिली?
उन सभी लोगों से हम लोगों ने बात करी है, चाहे वो माननीय उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी हों, दयाशंकर जी हों, सिंह जी हों, या फिर विपक्ष के नेता हों जो इतने समय विपक्ष में अरविंद सिंह गोप, सभी लोगों के पास हम लोग गए हैं, सबसे बात करी है। उन लोगों ने कहा है कि इस पर ध्यान दिया जाएगा, लेकिन पहले हमारी लड़ाई विश्वविद्यालय प्रशासन से है क्योंकि वहाँ से क्लीन चिट मिल चुकी है। विश्वविद्यालय प्रशासन के कुलपति, उनसे हमारी ये मांग है कि अगर आपके हक में, आपके पावर में ये चीज़ नहीं है तो आप एक विश्वविद्यालय के स्टैम्प पेपर पर लिख के दे दें कि विश्वविद्यालय चुनाव कराना चाहता है, फिर हम जाके संसद तक की लड़ाई लड़ने को तैयार हैं, हम छात्र विश्वविद्यालय।
आखिरी में आपसे एक चीज़ जानना चाहेंगे कि लगभग 100 दिनों से अधिक से आप ये कर रहे हैं, तो इसमें अभी तक आपको क्या सफलता मिली है? क्या कुछ लगा कि हाँ ये, ये 100 दिनों से करने का इसका परिणाम ये मिला?
सबसे बड़ी सफलता यह मिली है कि छात्र एकजुट हो रहे हैं, एक दूसरे को जान रहे हैं, अपने अधिकारों के प्रति जान रहे हैं। वरना समाज में आगे जाके यहाँ से निकलते तीन से चार साल बाद तो वहाँ पे भी वो दबाए जाते हैं। लेकिन आज छात्र सबसे ज़्यादा, मैं इस बार के जो फर्स्ट ईयर के छात्र हैं उनकी मैं तारीफ़ करना चाहूँगा कि वो ऐसा मार्गदर्शन पाए हैं कि आज वो एकजुट हो चुके हैं, अपने अधिकारों के प्रति लड़ना जान चुके हैं। आने वाले समय में हम लोग एक विशाल प्रदर्शन की ओर अग्रसर होंगे, शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन होगा, ये भी मैं बताना चाहता हूँ।
धन्यवाद। आपको अपने बारे में बताइए,
देखिए, सबसे पहले तो मैं दो पंक्ति कहूँगा, फिर अपनी बात को कहूँगा। संघर्षों के साए में इतिहास हमारा पलता है, जिस ओर जवानी चलती है उस ओर जमाना चलता है। भैया बता रहे थे कि आज सौ दिन, आज एक सौ एक, एकवा दिन है और निरंतर सौ दिन से हम लोग हस्ताक्षर अभियान चल रहे हैं, चला रहे हैं। इससे एफिलिएटेड जितने भी कॉलेज है वहाँ पर जा रहे हस्ताक्षर अभियान करा रहे हैं। लोगों का इतना बड़ा हुजूम उमड़ पड़ा है छात्र संघ को लेकर। जैसे भैया ने कहा कि मैं भी बीए फर्स्ट सेमेस्टर का छात्र हूँ, हम लोग बाहर से पढ़ने आए तो हम लोग को पता नहीं था छात्र संघ होता क्या है। यहाँ आए लाल बिरादरी बैठे तो भैया ने कहा अपने मौलों को जानो, अपने अधिकारों को जानो। उन्होंने हमको समझाया बुझाया, कहा जैसे देखिए विश्वविद्यालय में अपना कर्मचारी संघ चलता है, अपना टीचरों संघ चलता है, ऐसे हमारा छात्र संघ होना चाहिए। देखिए भैया ने बताया कि छात्र संघ एक नर्सरी है। हम लोग ये ऐसा तो है नहीं कि अब आ, क्या कहते हैं राजा काल चला है कि राजा बेटा राजा होगा। मेरे अंदर भी भाव है कि अगर मैं देश में अगर कुछ अच्छा करना चाहता हूँ, लेकिन जो अगर राजनेता जो पहले हैं उनके बेटे ही उसी राज राजपोशी पे उनको उतारा जाता है। और मेरे अंदर भी भाव है कि मैं भी देश की निश्चल भाव से सेवा कर सकूँ। और छात्र संघ हम लोग पूरे सबसे हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं, आपके मंच से माध्यम से निवेदन करते हैं कि जो भी व्यक्ति हमको देख रहा है वो हमारा समर्थन करे और छात्र संघ बहाली करने का प्रयत्न करे। बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या एक बात और बताइए, क्या आपको उम्मीद है, क्या लग रहा है कि छात्रसंघ बहाली हो जाएगा? जिस तरीके से आप लोग शांतिपूर्ण तरीके से आप लोग निरंतर प्रयास कर रहे हैं, उससे कुछ उम्मीद लग रहा है?
देखिए, जैसे कहा गया है, कई महापुरुषों ने भी कहा है कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, और पहले भी छात्र संघ होता था, लेकिन कुछ कूटनीति और कुछ राजनीतिक षड्यंत्रों के कारण लखनऊ विश्वविद्यालय में केवल छात्र संघ बंद है। हमारे गृह जनपद बगल में साकेत पड़ता है, वहाँ विश्वविद्यालय चुनाव होता है। जेएनयू देख लीजिए, इतना बड़ा यूनिवर्सिटी, वहाँ चुनाव होता है। लेकिन मैंने जैसे कहा कि कुछ षड्यंत्र ऐसे रचे गए राजनीति के कि छात्र संघ लखनऊ विश्वविद्यालय छात्र संघ बंद कर दिया जाए। लेकिन अब नए सिरे से जैसे भैया ने बताया है कि आज हम लोग का एक सौ एकवां दिन है, और आप देखिए, आप निश्चित रूप से देखिए कि एक दिन हम लोग छात्र संघ बहाली करा के मानेंगे और अपना छात्र संघ अध्यक्ष होगा, अपना मंत्री होगा, हमारा अपना संगठन होगा, हम अपनी बातों को कह सकेंगे।
धन्यवाद जी, अपने बारे में बताइए।
मेरा नाम ऋतिक राय है, मैं बीकॉम फर्स्ट ईयर का छात्र हूँ और मैं गाजीपुर का रहने वाला हूँ। मैं यहाँ पे जब पहले आया तो मेरे दिमाग में छात्र संघ बहाली चाहे ऐसा कुछ नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि मैं कभी प्रताड़ित नहीं हुआ था, मैं कभी दबाया नहीं गया था छात्र संघ या फिर मतलब छात्र के जो ऊपर जो कर्मचारी बैठे हुए हैं विश्वविद्यालय के उनसे। लेकिन यहाँ पे आने के बाद मुझे बहुत ये प्रताड़ित किया गया, यहाँ जाओ वहाँ जाओ, कोई भी फाइल अगर इनकम टैक्स वाले पे तुम्हें मोहर चाहिए तो पहले जाओ डीन ऑफिस, डीन ऑफिस से जाओ, एक नंबर गेट, एक नंबर से इधर जाओ उधर, कम से कम मैं पाँच छः चक्कर लगाया यहाँ पे, उसके बाद मेरा मोहर लगा, वहीं लगा जहाँ मैं पहली बार गया था। तो ये सब चीज़ें हैं, यही सब चीज़ों के लिए छात्र संघ बहुत ज़रूरी है और छात्र संघ बहाल करवाना हमारा परम कर्तव्य है और सभी छात्रों का कर्तव्य है। छात्र संघ बहाल होना चाहिए, इस इस पर इसलिए इसलिए बहाल होना चाहिए क्योंकि हर जगह फीस बढ़ाई जा रही है। अभी देख लीजिए हॉस्टल में देख लीजिए, जहाँ जे एन यू में दो सौ तीन सौ में लोग पूरा साल पढ़ते हैं, खाते हैं, रहते हैं, यहाँ पे इक्यावन हज़ार बावन हज़ार रुपये लग जाएंगे। जनरल छात्र तो और ज़्यादा लगेगा। और सेल्फ फाइनेंस में फीस देख लीजिए बत्तीस
देखिए ये ये इन्होंने बहुत एक अच्छा मुद्दा बताया, जो अभी तक लोगों ने बताया कि छात्र संघ जरूरी है, उनका भी मुद्दा ठीक था, लेकिन ये इन्होंने एक बहुत अच्छा मुद्दा बताया कि परेशान होते हैं छात्र, जिसके वजह से, जिसके कारण से ये लोग चाहते हैं कि छात्र संघ बहाली हो। हम अक्सर लखनऊ विश्वविद्यालय में हम हर एक छात्र की बात करें, अगर उसको कोई काम कराना होता है ऑफिस पर खास करके, तो उसको इतना दौड़ा दिया जाता है, इतना दौड़ा दिया जाता है कि वो अंततः परेशान होकर के उसको पता चलता है कि छात्र संघ बहाली अगर हुआ होता, छात्र संघ होता तो ये समस्या नहीं।
अभी अभी मैं अभी मैं एक घटना बता रहा हूँ, मेरे ही दोस्त के साथ घटी थी।
जी बोलिए।
हुआ क्या है कि मेरा दोस्त बी कॉम एन में एडमिशन लिया, एडमिशन लेने के बाद सब कार्रवाई होने के बाद जब एग्जामिनेशन फॉर्म जमा होने लगे तब पता चला कि वो बायो से था। अरे भैया, पहले तुमको पता नहीं चला कि वो बायो से है, उसका एडमिशन क्यों किया यहाँ पे, उसका पूरा साल खराब गया। मयंक नाम था उसका। अब वो यहाँ से अभी एग्जाम होने जो एग्जाम हो रहे हैं इससे दस दिन पहले उसको निष्कासन हुआ यहाँ से, क्योंकि तुम बायो से हो, तुमको बी एस सी करना चाहिए, बी ए करना चाहिए, बी एम सीट दे रहे हैं। अगर सीट दे रहे हैं तो कैसे सीट दे रहे हैं बिना, बिना एंट्रेंस के? ये भी तो फर्जी है। अगर छात्र संघ यहाँ पे होता तो वो उसका एडमिशन कैंसिल नहीं होता, अगर हो गया तो कैंसिल नहीं होता, या फिर हो ना। ये ये सारी गलती है, सारी जो ये देख रेख हो रही है सारे वीसी के या फिर प्रोक्टर के, ये सब, ये सारा फर्जीवाड़ा वाला सब गलत हो रहा है। क्यों ये क्यों हो रहा है? क्योंकि छात्र संघ नहीं है। जब छात्र संघ होता तो वो मयंक वट्यान का एडमिशन कैंसिल नहीं होता यहाँ से। एक बार एडमिशन होने के बाद कैंसिल होने का प्रावधान क्या है? क्यों कैंसिल किया गया? क्यों नहीं चेक किया गया उसका फॉर्म की बायो पे है या फिर मैथ पे, किस चीज़ पे है? बीकॉम कर रहा है तो बीकॉम कॉमर्स चाहिए, तो पहले ही चेक क्यों नहीं किया गया? हम ये सवाल करते हैं इस प्रशासन से।
और लखनऊ विश्वविद्यालय आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश का एकमात्र और सबसे पहला, अब तो गोरखपुर यूनिवर्सिटी भी हो गया है, लेकिन सबसे पहला विश्वविद्यालय है राज्य स्तरीय विश्वविद्यालय जिसको नैक के टीम द्वारा ए डबल प्लस ग्रेडिंग मिली है। और अब अगर ए डबल प्लस ग्रेडिंग वाले यूनिवर्सिटी में अगर ऐसा कार्य हो रहा है, ऐसा गलत काम हो जा रहा है, तो ये तो एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह आता है विश्वविद्यालय के ऊपर।
नैक ए प्लस प्लस ग्रेडिंग से मतलब क्या है? यहाँ पे पीने का शुद्ध पानी नहीं है, कुछ नहीं है यहाँ पे। टॉयलेट करना जाओ तो बाथरूम गंदे पड़े हुए हैं, हर चीज़ गंदे, कहाँ हम जाएँ? ये ए प्लस प्लस की ग्रेडिंग रखने लायक ही नहीं विश्वविद्यालय। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे छात्र संघ बहाल नहीं है। जब पहले हम लोग जब छात्र संघ के लिए लड़ना स्टार्ट किए थे तो दस लोग थे, आज दस से पाँच हज़ार हो गए। और हमको पूरा उम्मीद है कि जब पाँच हज़ार से तीस हज़ार हो जाएंगे, जो टोटल यहाँ पे फॉर्म है छात्रों का, जब तीस हज़ार होंगे छात्र संघ बहाल होगा और ज़रूर होगा।
बिल्कुल, बात करने के लिए धन्यवाद जी। आप अपने बारे में बताइए।
मैं हृदय प्रताप सिंह बीकॉम का छात्र हूँ और मैं यही कहना चाहूँगा, छात्र संघ जो है वो विश्वविद्यालय का हमेशा से एक अंग के रूप में रहा है और ये अंग है वो जो कि अटूट है और यहाँ से जो मतलब कई लोग निकले हुए हैं, उस हिसाब से मतलब छात्र संघ बहाली के लिए जो भी चल रहा है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है।
सौ दिनों से अधिक से हो गया है, सौ दिन से अधिक से ये लोग प्रयास कर रहे हैं, उसमें आप कब से शामिल हुए हैं?
मैं एकदम शुरुआत से हूँ।
शुरुआत से है तो शुरुआत से है तो
शुरुआत से हम जड़ से हमने देखा हुआ है इस चीज़ को कि किस तरह से मतलब पहले जब स्टार्ट किया गया, शुरुआत की गई तो प्रशासन द्वारा भी प्रताड़ित किया जाता था, प्रशासन का पूरा दबाव रहता था हर काम में।
जी
तो धीरे धीरे करके हम लोगों ने इस सीढ़ी बाय सीढ़ी कुछ कदम बढ़ाए हैं और आज हमारे पास देखिए पाँच हज़ार युवाओं की इकट्ठा होने ग्रुप हो चुका है।
अच्छा अच्छा, ये बताइए कैसी समस्याओं का सामना करना पड़ा ये पिछले सौ दिनों के अंदर आप?
पिछले सौ दिनों में हमें सामना करना पड़ा, जैसे कि प्रशासन जो है हमें किसी भी कार्य को करने की, कुछ भी करने को मतलब देता ही नहीं था कि मतलब आप कुछ अपना अपनी बात कह ही नहीं सकते। पहली बात तो ये जान लो आप अपनी बात उठा ही नहीं सकते, आपकी बात उठी को कि प्रशासन वहाँ खड़ा हो गया, ठीक है। प्रशासन की पूरी मनमानी है, जो इच्छा हो वो करेगा। मतलब एक तरह से जो लोकतंत्र होता है, लोकतंत्र भी नहीं है जान लो, लोकतंत्र का पूरा का पूरा वो।
शिक्षा के क्षेत्र में अगर बात करें तो छात्रसंघ बहाली कैसे उपयोगी है?
शिक्षा शिक्षा के चंद्र में, शिक्षा के रूप में इस तरह से बहाली है कि क्योंकि देखिए अगर अभी आप सीधा जागता जागता उदाहरण ले लीजिए स्कॉलरशिप का, स्कॉलरशिप में बच्चों को एट the end में बताया गया कि उनका बैंक में ट्रांजैक्शन में से इधर उधर का जो भी हेर फेर हो रहा है, रोल नंबर का हेर फेर है, फलाना निकालना हेर फेर है। आप बताओ इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी चला रहे हो, इतनी बड़ी पोस्ट पे बैठे हो, फिर जाने पे तो उन लोग की भाषाएं ऐसी रहती हैं जैसे कि वो प्राइम मिनिस्टर हैं, मतलब कि वही सर्वे सर्वा हैं। ठीक।
चलिए आप अपने बारे में बताइए।
मेरा नाम आकाश पांडे है, मैं बीए द्वितीय वर्ष का छात्र हूँ। मैं कहना चाहता हूँ छात्रसंघ बहाली होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आने वाले टाइम में आप देखा जाए तो 2008 के जो हमारे छात्र नेता आशीष मिश्रा बॉक्सर जी, जो हमारे बड़े भैया हैं, और अनुराग तिवारी मोहाली जो आप जानते होंगे, इनसे इन टाइम पे देखा जाए तो छात्रसंघ बहाली जब होता था, जब चल रहा था तो उस समय बच्चों को कोई समस्या नहीं होती थी, वो अपना कार्य करते रहते थे, उन्हें अपना कार्य में कोई दिक्कत नहीं होती थी। वो जो मतलब जो कर अभी देखा जाए तो बहुत सी समस्याएँ होती हैं, जैसे कि स्कॉलरशिप में बच्चे अपना स्कॉलरशिप भरते हैं तो उनका स्कॉलरशिप में होने के लिए उनको दिक्कत होती है। ये सब ये सब बहुत समस्या विश्वविद्यालय में क्या है कि आप देखेंगे तो मैं, मैं ये कार्यक्रम नहीं होते हैं देखा जाए तो, जैसे आप आपको अदर कॉलेज में देखें तो बहुत से अच्छे इवेंट होते हैं, पर मैं लखनऊ विश्वविद्यालय में क्यों नहीं होते हैं, इस बात की समस्या होती है। और बच्चे इतना दूर से आते हैं, मानिए आप मान लीजिए आप अगर ये सब अगर छात्रसंघ बहाल होता तो यहाँ न्यू कैंपस से बच्चे आते हैं, यहाँ से आते हैं। इस समस्या पर अगर देखा जाए तो इस सब में हमें देखना चाहिए कि क्या है कि
क्या क्या उम्मीद है आपको, क्या लग रहा है कि छात्रसंघ बहाली हो जाएगा जिस प्रकार से आप लोग प्रयास कर रहे हैं उससे?
जी ज़रूर छात्रसंघ बहाली का प्रयास आज आज देखे जाए तो जब हम लोग स्टार्ट किया छात्रसंघ बहाली तो मैं मैं पहले स्टार्टिंग में देखे पाँच बच्चे थे, अब दस हो गया, अभी सौ के सौ के आंकड़े में हो गया। अभी आने वाले टाइम में हो सके जैसे जैसे उनके बारे में पता चलेगा छात्रसंघ बहाली सब जागरूक होकर और सब जुटेंगे, क्योंकि इसमें छात्रसंघ बहाली होना बहुत ज़रूरी है कि लखनऊ विश्वविद्यालय में। क्योंकि अगर आप देखें इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में देखा जाए तो छात्रसंघ बहाली अभी कुछ साल पहले ही कुछ साल कुछ साल पहले ही छात्रसंघ बहाली जब क्या ये हुआ था, बंद हुआ था, लेकिन आज देखा जाए तो लखनऊ इलाहाबाद विश्वविद्यालय में छात्रसंघ बहाली ऐसा हो गया कि मैं मैं उनके देखा जाए तो उनके छात्रों को कोई भी काम में रुकावट नहीं होती है और बच्चे वहाँ नहीं, अभी नहीं, बंद हुई है ना, पहले जब होती थी, मैं भी इलाहाबाद छात्र इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से था, एक साल मैं उनका पढ़ाई हुआ था, वहाँ मैं देखा था कि वहाँ पे जब बड़े भाई हमारे आशीष माइकल जी हैं, उनके कार्य कर कार्य करते थे, जो जिस तरह बच्चे वहाँ परेशान नहीं होते थे, बच्चे अपना कार्य करते थे, उस उस टाइम देखा जाए लखनऊ विश्वविद्यालय में जब से बंद हुई है छात्रसंघ बहाली, तब से बच्चों को बहुत परेशानी हो जा रही है।
आप आप नहीं नहीं, आप आ जाइए ना। नहीं, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में छात्र संघ नहीं होती। जी
आप भी देखा जाए।
जी, तो ये तमाम इन्होंने परेशानी बताया और सौ दिनों से तो आपकी बातों को लगभग लगभग नहीं ही सुना गया है, ये बात आप स्वीकार करेंगे ना? लेकिन आगे की क्या रणनीति है, आगे क्या करने वाले हैं आप लोग, क्या आप लोगों ने प्लान किया है?
आगे की रणनीति यही है कि हम लोग महात्मा गांधी जी के आए पद चिन्हों पर चल के शांतिपूर्ण तरीके से जितने भी लोग छात्रसंघ बहाली मोर्चा से जुड़े हैं वे सभी छात्र शांतिपूर्ण तरीके से लोकतंत्र में आस्था रखते हुए एक विशाल आंदोलन की तरफ अग्रसित होंगे। इस
किस प्रकार का आंदोलन?
आंदोलन
आंदोलन गरम दल वाला भी होता है, नरम दल वाला भी होता है।
नहीं नहीं, आंदोलन नरम दल से ही शुरू होगा, नरम दल तक ही रहेगा।
जी।
नरम दल से शुरू होगा आंदोलन। आंदोलन एक अच्छा आंदोलन, हम लोग छात्र हैं तो महात्मा गांधी के आदर्शों को मानते हुए एक आंदोलन, शांतिपूर्ण आंदोलन करने की योजना है।
अच्छा, ये बता दीजिए अभी तक क्या क्या समस्याएं आई है आपको खास करके पिछले सौ दिनों में?
हमारी समस्याएं सुनेंगे तो आप लोग क्या कहेंगे कि फर्जी मुकदमे लगा दिए गए, आज ही पेशी है, जाना है। मारपीट कुछ और लड़कों ने करी, लेकिन हम वहाँ उस दिन विश्वविद्यालय मौजूद नहीं थे, तब भी डाल दिया गया। हर तरह से हमारे साथियों के घर पे फ़ोन करके तोड़ने की कोशिश की गई, उन्हें डराया गया, धमकाया गया। बहुत सारी परेशानियाँ हैं, लेकिन बाधा विघ्नों को चूम चूम सह धूप धाम पानी पत्थर, छात्रसंघ वाले आए कुछ और निखर, यही बात है।
बहुत बढ़िया। तो देख सकते हैं इन्होंने काफ़ी अच्छे से अपने समस्याएं भी बताई और आगे की रणनीति भी बताई। आगे इन्होंने कहा कि हम लोग नरम दल के रूप में ही, यानी कि शांतिपूर्ण तरीके से ही अपना कार्यक्रम आगे बढ़ाएंगे। इस तमाम बातचीत पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। और एक सबसे ज़रूरी चीज़ ये कि आप लोग हमें ये ज़रूर बताइएगा कि क्या छात्रसंघ चुनाव बहाल होना चाहिए या नहीं। और दूसरा मुख्य बात यह है कि क्या छात्रसंघ बहाल हो सकता है या नहीं, क्या आपको उम्मीद है, क्या आपको लग रहा है कि ये छात्रसंघ बहाली होगा या नहीं होगा? आप देख रहे थे LUCKNOW WALE, मेरा नाम है विकास सिंह, कैमरे के पीछे है विवेक, सहयोगी साथी है सुमित सिंह चौहान और आदित्य गौतम। बहुत बहुत धन्यवाद।